हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं Rohitash Kumar integral battle series के अंदर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, integration के अंदर नॉर्मली जो स्टूडेंट्स होते हैं वो बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं। उसका एक कारण ये है कि integration के अंदर बहुत ही वेराइटी के क्वेश्चन बना दिए जाते हैं। तो स्टूडेंट्स वहाँ पे दो सिमिलर दिखने वाले क्वेश्चनों में नॉर्मली कंफ्यूजन हो जाता है। तो उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमने एक सीरीज स्टार्ट की, इंटीग्रल बैटल्स। इस सीरीज में आपको दो सिमिलर दिखने वाले बट थोड़े से डिफरेंट इंटीग्रल्स को सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट, आज का इंटीग्रल बैटल स्टार्ट करते हैं और वो इंटीग्रल बैटल है इन दो क्वेश्चनों के बीच में। पहले ये देखिए इनमें सिमिलरिटी क्या है और डिफरेंस क्या है। देखिए दोस्तों, हर इस दोनों integration के अंदर जो हर है वो हर सेम है। कितना है? One plus cos square x. लेकिन अंश में देखिए, अंश में इधर साइन है और इधर भी कितना है? साइन। लेकिन साइन के अंदर जो आर्ग्यूमेंट लिखा हुआ है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। वो क्या है? यहां x है और इधर कितना है? 2x। तो देखिए इस थोड़े से डिफरेंस की वजह से क्वेश्चन का आंसर कैसे बदल जाता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं तो देखिए कैसे। यहां कोस दिखाई दिया, ऊपर साइन दिखाई दिया, तो अगर कोस का प्रतिस्थापन कर दें तो कोस का जो डेरिवेटिव है वो किसके पदों में आता है? साइन के। तो वहां से साइन हट सकता है, हाँ या ना? तो मैं क्या करूं, प्रतिस्थापन विधि यूज कर लें। तो ये लीजिए, माना कोस एक्स को क्या मान लिया आपने? टी मान लिया। अब सारा का सारा जो इंटीग्रल था वो x से किस में बदलना पड़ेगा? T में। और x से t में बदलने के लिए इसका डेरिवेटिव करोगे तो साइन का डेरिवेटिव कितना आता है? माइनस का साइन x, और इसका आ जाएगा dt by D x. हाँ या ना? ऐसा ही होता है। dx को इधर ले आते हैं और माइनस नहीं चाहिए तो माइनस को राइट साइड में ले जाएंगे, तो ये आ जाएगा साइन x dx बराबर माइनस का dt। यहां तक क्लियर है दोस्तों? अब देखो आसान हो गया। ये लीजिए साइन x dx की जगह माइनस dt put कर दिया तो माइनस आ गया, बाहर ही आ गया dt upon one plus t square. यहां से मेरे ख्याल से आपका आंसर आ जाएगा। आसान सा फॉर्मूला है, स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, one upon one plus x square type से। उसका क्या होता है फ्रेंड्स? टेन इनवर्स एक्स। तो इसका कितना हो जाएगा? माइनस बाहर है टेन इनवर्स टी और प्लस सी। अब दोस्तों t की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं। t की वैल्यू क्या है? cos x, तो पुट कर दीजिए, तो माइनस का आ गया tan inverse cos of x plus c. ये आ गया आपका पहला integration.
लेकिन अब दूसरे integration के अंदर देखिए क्या है, साइन टू एक्स है। अब एक बात दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आपको डेरिवेटिव और integration के अंदर कमांड हासिल करनी है तो आपको ट्रिगो के जितने भी फॉर्मूले हैं और उन फॉर्मूले को याद होने चाहिए और फॉर्मूलों को मैनिपुलेट करना भी आना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्मूला दिख रहा है आपको, सभी को याद आ रहा होगा मेरे ख्याल से कि साइन टू एक्स है और साइन टू एक्स का फॉर्मूला कितना होता है, two sine x cos x, हाँ या ना, यही होता है ना, सबका आ गया होगा। अब देखिए तो मैं इस integration को क्या लिख सकता हूं, two sine x into cos x और डी एक्स अपॉन ये आ गया one plus cos square x. तो integration इसमें कन्वर्ट हो गया। अब देखिए मेरे को यहां से टू भी चाहिए, साइन भी चाहिए, कोस भी चाहिए, तो किसको टी माने? अगर कोस स्क्वायर को टी मान लें, प्रतिस्थापन करें, तो कोस स्क्वायर का डेरिवेटिव किसमें आएगा, कोस में, टू कोस आ जाएगा और कोस का कितना हो जाएगा, माइनस साइन, मतलब ये हर आ सकता है। तो मैं इसको क्या मान लूं, टी। अब वन की तो कोई जरूरत ही नहीं पड़ रही फिर, क्योंकि वन का डेरिवेटिव कितना होता है, जीरो। तो हर को पूरे को यहां पे क्या मान लेंगे आप, टी मान लेंगे। तो ये बन जाएगा one plus cos square x. अब डेरिवेटिव कर दीजिए तो ये आ गया d t by d x और इसका कितना जाएगा, माइनस का two sine x cos x और डी एक्स। जो चाहिए उसको एक साइड में कर लीजिए, टू चाहिए, साइन चाहिए, कोस चाहिए, डी एक्स चाहिए, तो माइनस नहीं चाहिए तो माइनस को इधर ले आए, तो ये बन जाएगा two sine x into cos x और डी एक्स बराबर बन गया माइनस का डी टी। तो ये जो integration था वो x से किस में आ गया, t में, और वो बन गया माइनस का dt अपॉन टी। अब मेरे ख्याल से यहां का स्टैंडर्ड integration आपको आता होगा, वन अपॉन टी मतलब वन अपॉन एक्स टाइप का integration, और वन अपॉन एक्स का integration क्या होता है friends, log mod of x. तो पुट कर दीजिए तो इसका integration आ गया माइनस का लॉग मोड ऑफ टी और प्लस में सी। अब टी की वैल्यू को सब्सटीट्यूट करोगे तो ये आ जाएगा minus log mod of t की वैल्यू क्या है, one plus cos square x और प्लस में क्या आ गया सी। ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। दोस्तों लॉग के अंदर हमेशा मोड लगाते हैं क्योंकि लॉग के अंदर जीरो नेगेटिव नहीं होता। अब इस question में आपको मोड हटाया हुआ भी मिल सकता है क्योंकि one plus cos square always क्या है, पॉजिटिव है। ठीक है दोस्तों, तो ये दो सिमिलर दिखने वाले क्वेश्चंस थे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और हमारी एकेडमी जो है Fabulous Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट इंटीग्रल बैटल का वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू दोस्तों।